हेलो दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का सोनी किचन में। तो आज की इस रेसिपी में हम बनाने वाले हैं मक्खन पेड़ा रेसिपी। बहुत ही ज़्यादा फेमस है और हलवाई की शॉप पे भी बहुत ज़्यादा बनाया जाता है। हलवाई तो बनाते ही हैं, लेकिन आज हम घर पे कैसे बना सकते हैं यही मैं आप सभी को इस वीडियो में बताऊँगा। तो वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए, घर पर कैसे बनाना है इस वीडियो में हम सीखेंगे। और हाँ, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी वाला जो बटन है वो ऑन कर लीजिए। चलिए फिर स्टार्ट करते हैं। तो मक्खन पेड़ा बनाने के लिए सबसे पहले हमें एक बाउल में मैदा चाहिए। तो मैदा मैं यहाँ पे वन कप ले रहा हूँ। एक कप मेज़रमेंट के हिसाब से आप सभी को मैं बताऊँगा इस वीडियो में। तो एक कप मैंने मैदा लिया है। ग्राम में अगर आपको बताऊँ तो ये 150 160 के ग्राम है। और उसके बाद हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा मावा वाला टेक्सचर देने के लिए इसमें मैं Milk powder डाल रहा हूँ। यहाँ पे एक चौथाई कप या फिर दो बड़े चम्मच आप इसमें डाल सकते हो। एक चौथाई कप मैंने मिल्क पाउडर यहाँ पे डाला है। बहुत लोग पूछते हैं कौन सा आप यूज़ करते हो मिल्क पाउडर, तो मैंने ये वाला डाला है। आप कोई भी ब्रांड का डाल सकते हैं, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, कोई भी डाल सकते हैं। इससे थोड़ा सा क्रीमीनेस मिलेगा हमारे इस मक्खन पेड़ा में। और उसके बाद बेकिंग पाउडर इसमें थोड़ा सा फुलाने के लिए एक चौथाई चम्मच के करीब मैंने इसमें डाला है। अब इसके बाद हमें इसमें सिर्फ खस्ता करने के लिए घी ऐड करना है। बेकिंग पाउडर साइड में रखते हैं और उसके बाद इसमें हम खस्ता करने के लिए थोड़ा सा घी ऐड करेंगे। तो घी मैंने यहाँ पे 50 ग्राम ऐड किया है। अगर मैं कप से बताऊँ तो एक चौथाई कप से थोड़ा सा कम, मतलब चौथाई कप जो होता है वो 60 ग्राम का होता है, तो मैंने 50 ग्राम ऐड किया है। और 60 ग्राम मैंने यहाँ पे पानी डाला है, 60 एम एल पानी डाला है। अगर पानी की ज़रूरत और लगे तो बाद में आप और भी डाल सकते हो। अभी फ़िलहाल के लिए मैंने यहाँ पे एक चौथाई कप पानी डाला है और इसका एक डो हम रेडी करेंगे। और इसमें अगर पानी की ज़रूरत लगे तो आप इसमें हल्का सा गुनगुना पानी से ही इसका जो डो है वो बनाएंगे तो काफ़ी अच्छा रहेगा। थोड़ा सा पानी और डाल रहा हूँ मैं। और इसमें जो डो है वो बिल्कुल ज़्यादा टाइट भी नहीं होना चाहिए और बहुत ज़्यादा सॉफ्ट भी नहीं होना चाहिए। देखिए जो हमारा डो है वो रेडी हो चुका है, बिल्कुल जैसे हम घर में आटा गूंथते हैं ना वैसा डो होना चाहिए, बस उससे थोड़ा सा टाइट हो, बस मतलब थोड़ा सा वैसा भी होगा तब भी चलेगा, मतलब बहुत ज़्यादा हार्ड भी ना हो और बहुत ज़्यादा सॉफ्ट भी ना हो। अब इसे पाँच मिनट के लिए हम साइड में रखते हैं रेस्ट करने के लिए। तब तक मैंने यहाँ पे लिया है दो बड़े चम्मच मावा। ये नॉर्मली प्लेन मावा है जो मार्केट में इजीली मिल जाता है, दूध का मावा, दूध का खोया जिसको बोलते हैं। तो आप Aadha litre दूध से आप इतना खोया बना सकते हो बहुत ईजिली। मैंने यहाँ पे 50 से 60 ग्राम के करीब मैंने खोया लिया है। अब इसमें हम क्या करेंगे, थोड़ा सा ड्राई फ्रूट डालेंगे और जिसको हम स्टफिंग के लिए यूज़ करेंगे। ड्राई फ्रूट कटे हुए आप अपने हिसाब से जो भी आपके पास है वो डाल सकते हैं। मैंने यहाँ पे कटे हुए पिस्ता, बादाम और काजू डाला है। जो भी ड्राई फ्रूट आपको पसंद हो डाल सकते हो। थोड़ा सा इलायची का पाउडर डाला है। ये जो मिक्सचर है इसे हम यूज़ करेंगे स्टफिंग के लिए। इसमें छोटे छोटे बॉल्स बना के हम क्या करेंगे, जो मैदा वाला जो डो हमने रेडी किया है उसके अंदर स्टफ करेंगे। तो इसको हम रेडी कर लेते हैं और ये रेडी होने के बाद अब इसको हम साइड में रखते हैं। पाँच मिनट हो चुके हैं तो हमारा जो मैदा है वो भी बिल्कुल सेट हो चुका होगा। अब हम निकाल लेते हैं इसे और एक किसी भी बोर्ड वगैरह पे रख के इसको थोड़ा सा मैश करना है, मतलब इसको गूंथना है, थोड़ा सा थोड़ा सा ही गूंथना है, बहुत ज़्यादा नहीं। इसके हमें छोटे छोटे जो बॉल्स हैं, छोटे छोटे पेड़े इसके हैं वो बनाने हैं। बस छोटे छोटे पोर्शन में आपने बना लेना है, मतलब जिस भी साइज़ का आप बनाना चाहते हो उसका हाफ आप रखें यहाँ पे। देखिए क्योंकि ये फूल के डबल से भी ज़्यादा बड़े हो जाएंगे तो इसीलिए मैंने जो नॉर्मल साइज़ है वो ये रखा है। आप यहाँ पे देख सकते हो। ग्राम के हिसाब से बताऊँ तो 12 ग्राम का एक टुकड़ा है मेरे पास। और उसके बाद ये हम इसके अंदर स्टफ़ करेंगे। तो सबसे पहले मैंने इसको ऐसे रोल किया और उसके बाद यहाँ पे मैंने थोड़ा सा जो मावा और ड्राई फ्रूट है इसके अंदर स्टफ़ कर देंगे। ये देखिए, और इसको बिल्कुल अच्छे तरीके से बंद करना है ताकि ये फ्राई करते टाइम ओपन ना हो, क्योंकि हमें इसे फ्राई करना है। तो फ्राई करते टाइम क्या होता है ना कि बहुत ज़्यादा खस्ता होने की वजह से ये बिल्कुल खुल सकता है, ओपन हो सकता है, तो वो फिर अच्छा नहीं रहेगा। तो इसीलिए हमें क्या करना है, इसको बिल्कुल अच्छे तरीके से पैक करना है। उसके बाद ऐसे गोल सी टिक्की जैसे आपने बना लेना है। बहुत ज़्यादा इसको आप हाथों में ऐसे घुमाएं ना, ना तो अगर आप इसको ज़्यादा घुमाएंगे हाथों में तो जो मावा है वो ऊपर के साइड आ, आ जाएगा, तो उससे क्या होगा कि जो फिलिंग है वो बाहर निकल जाएगी इसको फ्राई करते टाइम। तो अब हम क्या करेंगे, ऐसे ही बाकी के सारे जितने भी है वो सारे हम रेडी कर लेंगे और रेडी होने के बाद हम इसे फ्राई करेंगे। और हाँ, इसके ऊपर अभी मैं इसको बिल्कुल प्लेन बना रहा हूँ, बिल्कुल सिंपल सा, मैंने इसके ऊपर कोई डिज़ाइन वगैरह नहीं बनाया है। आप चाहो तो इसके ऊपर डिज़ाइन भी बना सकते हो। देखिए मैंने सारे रेडी कर लिए बना के। डिज़ाइन बनाने के लिए क्या करना है, कोई भी आप रिंग कटर वगैरह से इसके ऊपर डिज़ाइन बना सकते हो या फिर ऐसे चाकू से आप इसके ऊपर बस ऐसे ही थोड़े से कुछ भी कोई भी टाइप का आप इसके ऊपर ऐसे डिज़ाइन बना सकते हो। ये देखिए मैंने इस तरीके से इसके ऊपर बस नॉर्मली ऐसे ही डिज़ाइन बना दिया है ताकि देखने में थोड़ा सा अच्छा लगे। नहीं भी बनाएंगे डिज़ाइन तब भी काफ़ी अच्छा रहेगा। तो इस तरीके से मैंने इसके ऊपर बना दिया है। ये देखिए काफ़ी अच्छा लग रहा है देखने में। ऐसे ही हम सारे रेडी कर लेंगे, उसके बाद इसे हम फ्राई करेंगे। ये देखिए रेडी है सारे। अब इसे फ्राई करने के लिए मैंने ऑयल जो है वो गर्म होने के लिए रख दिया है, तो थोड़ा बहुत एक दो मिनट हो गए हैं रखे को, तो गर्म हो चुका होगा। अब चलते हैं फ्राई करते हैं। देखिए अभी ऑयल जो है वो गर्म नहीं है, एक दो मिनट और लगेंगे। थोड़ा सा जब ऑयल गर्म हो जाए, बहुत ज़्यादा नहीं, बस मतलब दो तीन मिनट गर्म हो जाए ऑयल, तो एक पीस डाल के चेक करना है कि ऐसे बबल्स आ रहे हैं या नहीं। अगर ऐसे बबल्स आ रहे हैं एक पीस डालने के बाद, तो इसका मतलब जो है हमारा ऑयल बिल्कुल परफेक्ट गर्म है। तो हम बाकी के सारे भी इसमें डाल देंगे। ये देखिए इसमें मैंने डाल दिया है। गैस का फ्लेम बिल्कुल लो पे होना चाहिए, ना तो क्या होगा कि ये नीचे चिपक भी सकते हैं, नीचे की तरफ जल भी सकते हैं, क्योंकि हमने इसमें Milk powder डाला है। तो Milk powder डालने से क्या होता है कि ये बहुत जल्दी ब्राउन हो जाते हैं, तो जल्दी ब्राउन ना हो इसीलिए मैंने यहाँ पे टेम्परेचर जो है गैस का वो कम रखा है। और उसके बाद इसे पाँच से सात मिनट के लिए मैं इसको इसी तरीके से फ्राई करूँगा। पाँच से सात मिनट कम से कम फ्राई करना ज़रूरी है। अगर आपने इतना टाइम नहीं फ्राई किया तो आपके जो मक्खन पेड़े हैं वो अंदर से बिल्कुल पके हुए नहीं रहेंगे, अंदर से कच्चे हो सकते हैं।
तो इसीलिए कम से कम पाँच मिनट या सात मिनट इसे फ्राई करना ज़रूरी है। तो इसे आप उलटते पलटते रहें ताकि ये बिल्कुल इक्वली ऊपर नीचे से बिल्कुल चारों तरफ से बिल्कुल परफेक्ट ब्राउन हो। तो इसे मैंने पाँच मिनट तक फ्राई कर लिया है। पाँच मिनट फ्राई करने के बाद आप इसका जो कलर है वो देख सकते हैं, काफ़ी बढ़िया लग रहा है और फूल भी गया है, तो अंदर से काफ़ी ज़्यादा खस्ता भी है और ऊपर से भी देखने से लग रहा है काफ़ी खस्ता है और बिल्कुल कलर से तो लग रहा है बिल्कुल काफ़ी बढ़िया से फ्राई हो चुका है। लेकिन थोड़ा सा हम इसको और ब्राउन करेंगे, बस देखिए इतना ब्राउन, ये देखिए इतना ब्राउन हम करेंगे, इससे ज़्यादा हमें ब्राउन करने की ज़रूरत नहीं है। जैसे हम गुलाब जामुन फ्राई करते हैं ना, लो फ्लेम पे उसको लॉन्ग टाइम तक फ्राई करना होता है, ऐसे ये भी एक गुलाब जामुन की तरह होता है, बिल्कुल लॉन्ग टाइम तक इसको फ्राई करना है। मतलब अगर लॉन्ग टाइम तक आप करेंगे तो काफ़ी अच्छा रहेगा, अंदर तक बिल्कुल अच्छे से पके हुए रहेंगे। अब मैंने इसको निकाल लिया है। अब निकालने के बाद इसे हमें चाशनी में डिप करना है। तो मैंने कढ़ाई हटा दिया है। अब दूसरा पैन मैंने रखा है चाशनी बनाने के लिए। चाशनी बनाने के लिए मैंने यहाँ पे आधा कप पानी लिया है और एक कप मैं इसमें चीनी डालूंगा। ये देखिए, अब इन दोनों को हम एक बार सिर्फ उबाल लेंगे। उबाल आने के बाद हल्की सी जो इसके अंदर तार है वो बननी चाहिए, मतलब हल्की सी, बहुत ज़्यादा भी तार नहीं बननी चाहिए। हल्की सी तार जब बनने लग जाए तब हमें क्या करना है, गैस को बंद कर देना है। अभी जो चाशनी है वो उबल चुकी है, एक मिनट इसको उबलते हुए हो गए। तो मैं इसको चेक कर लेता हूँ कि जो तार है हल्की सी वो बन रही है या नहीं। देखिए काफ़ी बढ़िया से हल्की सी चिपचिपाहट या तार जैसी लग रही है, तो इसका मतलब ये बिल्कुल रेडी है। गैस बंद कर दिया है। फ्लेवर के लिए मैं इसमें केवड़ा वाटर या फिर रोज़ वाटर जो भी आपके पास है आप इसमें डाल सकते हैं। अगर नहीं भी है तो स्किप कर सकते हैं, क्योंकि इलायची का पाउडर तो हमने अंदर स्टफ़ किया ही है। उसके बाद हमें गरम-गरम चाशनी में ही जो हमारे मक्खन पेड़े हैं इसे अंदर डिप करना है इसके। तो आप इसको डिप कर सकते हो या फिर इसको डिप कर इसके अंदर डाल के थोड़ी देर के लिए छोड़ सकते हो। अभी क्या होगा, इसके अंदर अगर हम डाल के थोड़ी देर के लिए छोड़ दें, ऐसे ही अगर हम इसमें डाल रहे हैं और 10-15 मिनट के लिए इसको छोड़ देंगे तो ये बिल्कुल अंदर तक जो चाशनी है वो भर जाएगी। अगर आपको बहुत ज़्यादा मीठा पसंद है फिर तो आप ये प्रोसेस करें, इसको सारे मक्खन पेड़ों को इसके अंदर डालें और मिक्स करके इसी के अंदर 10-15 मिनट या फिर आधे घंटे के लिए, एक घंटे के लिए इसी के अंदर आप छोड़ दें। अगर आपको थोड़ा कम मीठा पसंद है, अगर आप मतलब सिर्फ ऊपर से जो चाशनी है वो कोट करना चाहते हो तो आप क्या करें, इसको डिप करें और मतलब एक दो मिनट तक इसमें उलट पलट लें और उसके बाद इस तरीके से निकाल लें, तो बिल्कुल अंदर तक चाशनी जो है वो नहीं जाएगी और जो हमारे मक्खन पेड़े हैं वो थोड़े कम मीठे रहेंगे। तो आप जो भी आपको अच्छा लगे वो कर सकते हो। अगर आपको कम मीठा खाना है तो आप इसको एक बार डिप करके निकाल लें। अगर आपको ज़्यादा मीठा खाना है तो आप एक बार डिप करें और उसको आधे घंटे के लिए छोड़ दें। तो मैंने ऐसे ही किया है। आ, मैंने यहाँ पे बहुत ज़्यादा टाइम नहीं, बस सिर्फ मैंने पाँच पाँच मिनट के लिए सिर्फ डिप किया है और उसके बाद निकाल लिया है। तो काफ़ी बढ़िया लग रहे हैं। इसको मैंने पिस्ता से थोड़ा सा गार्निश कर दिया है, देखने में बढ़िया लग रहा है। अब इसे आप अगर ज़्यादा मीठा करना चाहते हैं अभी भी, तो जो हमारी चाशनी हमने बनाई थी वो चाशनी आप चाहो तो इसके ऊपर ये इस तरीके से डाल के आप खा सकते हैं। ये देखिए, तो काफ़ी बढ़िया लग रहा है देखने में। तो ये वीडियो दोस्तों कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइए। अगर आप लोग ये ट्राई करते हैं, घर पे बनाते हैं, तो आप मुझे इसकी फ़ोटो ज़रूर शेयर किया कीजिए। मुझे Instagram पे फॉलो कीजिए और मुझे Facebook पे भी आप फॉलो कर सकते हैं। Thank you so much, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। कमेंट करके ज़रूर बताइए कि अगली रेसिपी मैं कौन सी बनाऊं। Thank you so much, मिलते हैं।
दोस्तों वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताइए, और अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी वाला जो बटन है उसको जरूर दबा लें, ताकि आपको हमारी आने वाली हलवाई वाली जो वीडियोस है वो आप सभी को मिलती रहे। Thank you so much, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।